नमस्कार नमस्कार साथियों, सभी बच्चों का स्वागत है। मैं Sanmati Jain आप सभी लोगों का, सभी बच्चों का, सभी साथियों का, सभी दोस्तों का, जो तय है कि MPPSC क्रैक कर जाएंगे अगर लगातार पढ़ते रहे तो, आप सभी का मैं Sanmati Jain स्वागत कर रहा हूं। India's largest learning platform Unacademy और Unacademy के द्वारा प्रेजेंटेड अभियान यूट्यूब चैनल, जिस पर हम पढ़ रहे हैं यूनिट नंबर तीन। यूनिट नंबर तीन को हम कंप्लीट करेंगे और ज़्यादा दिन नहीं, ये मान के चले कि दस आठ से सात आठ दिन और लगेंगे आपके, बट ये यूनिट जो है वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी। क्लियर? तो शानदार तरीके से MPPSC की यूनिट नंबर तीन की इस क्लास में अभियान यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं madhya pradesh के जो महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान है। देखिए यहाँ पर जो थ्योरी क्लास है वो थ्योरी किस तरह से चल रही है, अगर आप प्रश्न को देखेंगे और प्रश्न को देखने के बाद प्रश्न के साथ जितनी भी चीजें बन रही है, जितनी भी डिटेल आ रही है, वो सबकी डिटेल आप यहां पर पढ़ेंगे। गुड मॉर्निंग, पूरी एनर्जी के साथ सभी का स्वागत है, वो भी दिल से। चलिए, Sanmati Jain के नाम से Unacademy लर्निंग ऐप पर आप फॉलो कर लेना मुझे, और मेरा जो रेफरल कोड है SJLIVE, इस कोड से आप फ्री क्लास में एंट्री कर सकते हैं और किसी भी प्लस Subscription के लिए आप दस प्रतिशत डिस्काउंट जो है वो ले सकते हैं। सबसे पहले नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आता है डायरेक्टली बिना किसी देरी के, madhya pradesh के कौन से जिले में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो थोड़ा सा ध्यानपूर्वक प्रश्न को देखो, अपने आप चीजें क्लियर हो जाएगी। ठीक है, देखिए नर्मदा सोन घाटी और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, ध्यान से समझिएगा। नर्मदा सोन घाटी जो है, यहां पर अगर लिखे हम, कौन सी घाटी? नर्मदा सोन घाटी। पहली चीज तो ये कि नर्मदा सोन घाटी, और दूसरी चीज है सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। ठीक है, क्या चीज है? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, दो चीजें हैं। अब सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला और नर्मदा सोन घाटी के बीच में क्या है? यहां पर होशंगाबाद जिला है। क्या है? होशंगाबाद जिला। ध्यान से समझना बात को। अब इस होशंगाबाद जिले में, जो कि अब नाम हो गया है इसका, क्या नाम हो गया है? नर्मदापुरम इसका नाम हो गया। तो इसका नाम क्या हो गया अभी? नर्मदापुरम नाम हो गया है। किसका? होशंगाबाद जिले का। इस नर्मदापुरम में नाइनटीन एटी वन की बात है, उन्नीस सौ इक्यासी की बात है, नाइनटीन एटी वन, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी में एक राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किया गया था। उस राष्ट्रीय उद्यान का नाम है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। I think सब चीजें क्लियर हो गई होगी आपको यहां पर। अब सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत madhya pradesh की जो सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है धूपगढ़। ये जो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, ये सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में ही madhya pradesh की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम क्या है, सबसे ऊंची चोटी madhya pradesh की है ना, जिसका नाम है धूपगढ़। ये धूपगढ़ भी यहीं पर स्थित है, ठीक है। इसकी टोटल ऊंचाई कितनी है, 1350 मीटर है। I think यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा, चीजें क्लियर हुई प्रश्न के साथ। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है वो और नर्मदा सोन घाटी है उसके बीच में होशंगाबाद जिला है, जो अब नाम हो गया उसका नर्मदापुरम जिला, उस नर्मदापुरम जिले में स्थित है। 1981 में इसको स्थापित किया गया था और स्थापित करने के साथ ही अगर देखें तो madhya pradesh की सबसे ऊंची जो चोटी है धूपगढ़ की चोटी, वो भी यहीं पर स्थित है, याद रखिएगा, ठीक है। पंचमढ़ी, चूरना, मड़ाई पर्यटन स्थल होने के कारण ये राष्ट्रीय उद्यान जो है बहुत ज्यादा लोकप्रिय है। अब यहां पर बात आती है, धूपगढ़ की बात आ गई, पंचमढ़ी की बात कर लें। पंचमढ़ी सबसे सबसे ये मान के चले कि बहुत ही आकर्षक पर्यटन स्थल है, पर्यटकों को बहुत लुभावना लगता है, बहुत आकर्षण का केंद्र बन जाता है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान पंचमढ़ी के होने से। पंचमढ़ी madhya pradesh का एकमात्र हिल स्टेशन है और इस हिल स्टेशन के साथ ही अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा ठंडा, सबसे ज्यादा बारिश, सब चीजें यहीं पर होती है। क्लियर? करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जावत है सिल पर पड़त निशान। लोहे के पहिए पर एक रस्सी, लोहे का पहिया जो होता है उस लोहे के पहिए को एक रस्सी घिसा सकती है यार, तो आप MPPSC नहीं निकाल सकते क्या? बस ये है कि लगातार घिसना पड़ेगा, लगातार घिसाएगा तभी क्या होगा, कुछ निखार आएगा, कुछ चीजें घिसेगी और चीजें बनेगी। क्लियर? I think clear हो गया ये। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान नर्मदा नदी के कौन सी दिशा में स्थित है? सारी चीजें क्लियर कर ली हमने, पर हमने ये क्लियर नहीं किया कि सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो नर्मदा नदी के कौन से, कौन सी डायरेक्शन में स्थित है। याद रखिएगा, जल्दी से दिमाग में बिठा लीजिएगा। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है, अगर बात करें तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के आसपास है, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में है, है ना। और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है वो कहां पर है? madhya pradesh के दक्षिण में, ये जो आपकी नर्मदा नदी है उसके दक्षिण दिशा में है। तो जब सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है वो नर्मदा नदी के दक्षिण दिशा में है, तो जो आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है वो भी कहां होगा? वो भी दक्षिण दिशा में होगा। याद रखिएगा, यहां पर जितनी भी लुप्त प्रजातियां हैं, जिस उनके निवास स्थान के रूप में वैसे सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला जो है, जो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है वो जाना जाता है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान से नर्मदा की सहायक नदियां और देनवा नदियों का उद्गम होता है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है इससे madhya pradesh की एक नदी है जिसका नाम तवा नदी है, madhya pradesh की एक नदी है जिसका नाम देनवा नदी है। ये दो नदियों का जो उद्गम है वो कहां से होता है? इन दो नदियों का उद्गम होता है madhya pradesh का जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में स्थित क्या चीज, होशंगाबाद जिले में सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, वहां से तवा नदी का उद्गम होता है। ये दोनों नदियां जो हैं, अगर बात करें तो ये दोनों नदियां किस नदी की सहायक नदियां हैं? ये दोनों नदियां नर्मदा नदी की सहायक नदी है। नर्मदा नदी madhya pradesh की सबसे लंबी नदी है जो जीवन रेखा के नाम से जानी जाती है। क्लियर? आई थिंक यहां से आपको पूरा क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान विस्तार कितने वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पाया जाता है? एक आइडिया होना चाहिए। वैसे इस टाइप का प्रश्न जो है देखा नहीं गया है परीक्षा में, कभी कभी बस देखने को मिल जाता है, फिर भी एक आइडिया होना चाहिए कि हम इतनी चीजें पढ़ रहे हैं। जी हां, तवा नदी होशंगाबाद जिले से निकलती है, बिल्कुल सही है। यहां पर अगर बात करें तो इसका विस्तार कितना है? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है इसका विस्तार कहां है? टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो 528.729 वर्ग किलोमीटर इसका टोटल क्षेत्रफल है, याद रखिएगा। क्लियर? अगला प्रश्न है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाने वाले इंडियन बाइसिन को किस नाम से जाना जाता है? मतलब यह तय हो गया है कि राष्ट्रीय उद्यान में सबसे पहले जो प्रश्न बन रहे हैं वो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के बन रहे हैं। ठीक है, किसके बन रहे हैं? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के बन रहे हैं। सारे क्वेश्चन हम करेंगे, एक एक नेशनल पार्क को कवर करेंगे, एक एक अभ्यारण्य को कवर करेंगे। सब प्रश्न मिला के लगभग सौ सवा सौ क्वेश्चन है, हम करते जाएंगे, हम देखते जाएंगे और चीजों को समझते जाएंगे। क्लियर? चलिए यहां पर अगर बात करें तो इसका आंसर क्या आएगा? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाने वाली अगर बात करें तो चौथे नंबर का प्रश्न है यहां पर, और यह है गोर। बहुत अच्छे से आप लोगों ने आंसर दिया इसका, सबका आंसर कमेंट सेक्शन में आ रहा है। गुड इवनिंग नहीं, king Yadav ji good morning. Good morning ऊर्जा देता है, गुड इवनिंग भी ऊर्जा तो वो भी देता है जो हम हमारे अंदर ऊर्जा पैदा, अगर हमारे अंदर जोश है और अगर हम राइट वे में सोच रहे हैं तो हमें ऊर्जा कुछ भी दे सकता है। हमें गुड इवनिंग भी ऊर्जा देता है, हमें गुड नाइट भी ऊर्जा देता है, हमें गुड मॉर्निंग भी ऊर्जा देता है, और सबको मालूम है। अब सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान पक्षियों के लिए सबसे ज्यादा फेमस है। काय के लिए फेमस है ये? ये सबसे ज्यादा जो फेमस है वो पक्षियों के लिए फेमस है। किसके लिए? पक्षी जो उड़ने वाले होते हैं उन पक्षियों के लिए फेमस है, जिसमें सबसे ज्यादा आकर्षण का जो केंद्र है वो इंडियन बाइसिन पक्षी, जिसका नाम क्या है? गोर है। याद रखना, गोर चिड़िया इंडियन बाइसिन पक्षी को स्थानीय लोगों द्वारा क्या-क्या कहा जाता है? गायल कहा जाता है। इसको गोर को क्या-क्या कहा जाता है? स्थानीय लोगों के द्वारा गायल कहा जाता है। नोट कर लेना, किसी भी नाम से आ सकता है, मिथुन, गोरी, गाय, बोदा, गवली, इन सभी नामों से गोर चिड़िया को जाना जाता है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान को भारत के लगभग ये मान के चलें कि टोटल चौदह लुप्त प्राय जो पक्षी हैं वो वहां में, वहां पे पाए जाते हैं। उन पक्षियों के लिए सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जाना जाता है और फेमस भी है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके लिए, madhya pradesh का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए जिसमें बस, जीप गाड़ी, हाथी जा सकता है, डोंगी जा सकती है, नाव चलाने के लिए सभी चीजों की अनुमति है। वो एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। वो कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जहां पर ऐसा होता है? तो नो डाउट कि हम पढ़ रहे हैं सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान ही वो उद्यान है जहां पर बस जा सकती है, जीप जा सकती है, गाड़ी जा सकती है, उठा के जा सकते हैं, डोली जा सकती है, किसी भी प्रकार से आप वहां पर एंट्री कर सकते हैं। वो है आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। I think समझ में आपको आ गया होगा, क्लियर। अब इसी के साथ बताऊं, अभी क्लास एंड नहीं हुई है, पूरी नौ बज के पांच मिनट तक क्लास चलेगी, है ना। समय आप अपने घड़ी में देखते रहिएगा, पूरी क्लास चलेगी, ठीक है। चलिए इसी के साथ MPPSC एंड Vyapam पर प्लस Subscription अगर आप अवेल करते हैं तो आपको अनलिमिटेड एक्सेस के साथ रिकॉर्डेड और लाइव सारे सेशन मिल जाएंगे। Community पे आप ज्वाइन करें, इंट्रोडक्शन Community का है, इसमें मैंने आपको लिंक भी दी थी। Then plus Subscription को आप अवेल करते हैं, यहां पर Unacademy पे किसी भी प्लस Subscription को आप लेते हैं, MPPSC Vyapam गोल को सिलेक्ट करते हैं तो madhya pradesh की सारी परीक्षाएं कवर होती है। याद रखिएगा, unlimited mock test, test series, practice session, live session, अपने favourite educator से एक स्ट्रक्चर्ड और पेडागोजिकल वे में पढ़ेंगे जो सिलेक्शन की तरफ ले जाती है। याद रखना, अनलिमिटेड एक्सेस के लिए और प्लस Subscription के लिए यहां पर आइकॉनिक Subscription भी है और प्लस Subscription भी है। आइकॉनिक में बेनिफिट ये है कि आप लाइव मेंटरशिप ले सकते हैं, आप लाइव बात कर सकते हैं educator से। प्लस Subscription लिया तो भी आपको SJLIVE कोड का यूज करना है, आइकॉनिक Subscription लिया तो भी आपको SJLIVE कोड का यूज करना है यहां पर। इससे क्या होगा, वन ईयर या टू ईयर जो भी आप Subscription ले रहे हैं उसमें आपको दस प्रतिशत का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। उसके साथ ही सारी मेंटरशिप आपको मिल जाएगी, यानी कि ये मान के चलें कि जिम्मेदारी सिलेक्शन की हमारी हो जाएगी कि आपका सिलेक्शन होना चाहिए, ठीक है। उस पे काम हम करेंगे, आपको पूरा गाइड करेंगे। तो प्लस Subscription अवेल करें, वन ईयर का, टू ईयर का आइकॉनिक Subscription अवेल करें।
कोड यूज करें SJLIVE। madhya pradesh का सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है जिसको किस प्रकार के वनों के अद्भुत संधि स्थल के रूप में जाना जाता है। जो madhya pradesh का सतपुड़ा, अब सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान हम पूरा देख चुके हैं, पूरा पढ़ चुके हैं, हमें मालूम है कि किस जगह पे आएगा, इसके पास में क्या आएगा, नर्मदा नदी कहां आएगी और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला कहां पे आएगी और ये कहां पर है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सब जानते हैं। तो दिमाग में सारी चक्री चलती रहना चाहिए। अगला प्रश्न भी सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान का आया तो जितना पढ़ा उतना आपकी चक्री दिमाग में चलती रहनी चाहिए। Good morning, good morning, good morning. ठीक है, साल और सागौन के लिए, बांस के लिए, सागौन और बांस के लिए, या साल और महुआ के लिए किस प्रकार की एक अद्भुत संधि मिलती है आपको यहां पर, वो अद्भुत संधि आपको मिलेगी साल और सागौन की। क्यों मिल रही है भैया ये साल और सागौन की अद्भुत संधि? क्योंकि राष्ट्रीय उद्यान के, इस राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत पंचमढ़ी पठार का 140, जो आपका पंचमढ़ी पठार है उस पंचमढ़ी पठार का लगभग 140 किलोमीटर की बात करें, 140 मीटर की बात करें, सॉरी किलोमीटर, वो क्षेत्र पूरा किससे आच्छादित है? साल से है। पंचमढ़ी जो पठार है वो टोटल 140 किलोमीटर जो एरिया है वो पूरा साल का संग्रह करता है, साल क्षेत्र है, साल वन से पूरा घिरा हुआ है। ठीक है, इसके चारों ओर, अब ये जो 140 किलोमीटर है इस, इसके चारों ओर क्या है? इसके चारों ओर सागौन के वन आपको मिलेंगे, सागौन से ये घिरा हुआ है, इसलिए इसको एक अद्भुत संधि के रूप में जाना जाता है कि साल और सागौन की संधि किस प्रकार से आपको मिलती है यहां पर सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में। क्लियर? चलिए, अलग अलग टाइप के सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं, अलग अलग टाइप की प्रजाति के साल के वृक्ष पाए जाते हैं, वो सारी प्रजाति का ये स्क्रीनशॉट आप ले लो। सात प्रकार के वन है टोटल। टोटल कितने प्रकार के हैं? सात प्रकार के वन हैं। ये सातों प्रकार आपको यहां पर दिए हुए हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जहां पर देश का पहला लोमड़ी संरक्षण केंद्र कब स्थापित हुआ था? 2017 में स्थापित हुआ था। madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, जो देश का पहला लोमड़ी संरक्षण केंद्र जो है वो 2017 में स्थापित किया गया है। कब किया गया है? 2017 में इसको स्थापित किया गया। उसका आपको नाम बताना है। 2017 में इसको स्थापित किया गया, 2017 में। देखिए, अगर हम बात करें थोड़ा सा कि 1989, 1989 में क्या हुआ था, 1989 की अगर चर्चा करें थोड़ी सी, है ना, देखना <clears throat> उन्नीस सौ निन्यासी, 1989, 1989 में क्या हुआ था? 1989 में एक अभ्यारण्य स्थापित हुआ था, जो कहां पर स्थापित हुआ था? इंदौर में स्थापित हुआ था। कहां स्थापित हुआ था? इंदौर में स्थापित हुआ था। वैसे सबसे छोटे अभ्यारण्य के रूप में इसे जाना जाता है और इसका नाम क्या है? राला मंडल अभ्यारण्य, इसको इस नाम से जाना जाता है। अब ये 2340 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में टोटल फैला हुआ है। राला मंडल अभ्यारण्य सिर्फ madhya pradesh का ही नहीं, देश का ऐसा अभ्यारण्य है जहां पर 2017 में लोमड़ी के लिए संरक्षण केंद्र की स्थापना करी गई थी। इसके अलावा इस बाग में बाघ भी, इस अभ्यारण्य में बाघ भी मिलेंगे, तेंदुए मिलेंगे, चीतल मिलेंगे, सांभर मिलेंगे, गोर मिलेंगे, भालू मिलेंगे। ये सभी वन्यजीव प्राणी जो है आपको यहां मिलेंगे। और वृक्ष की बात करें या पेड़ की बात करें, वन की बात करें, तो यहां पर मुख्य रूप से सागौन के वृक्ष पाए जाएंगे, आपको चंदन के वृक्ष भी इस अभ्यारण्य में मिलेंगे। और madhya pradesh का जो सबसे छोटा अभ्यारण्य है वो सबसे छोटा अभ्यारण्य ही कौन सा है? राला मंडल अभ्यारण्य है। नोट कर लेना, दिमाग में बिठा लेना, ठीक है। दूसरा तितली पार्क और बेम्बू सेंटन नामक जो बांस है उसका प्रोडक्शन प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट जो है वो भी स्थापित किया गया। एक और चीज यहां पर, कब की बात है ये? 2017-18 की ही बात है। 17, 2017-18 में जो madhya pradesh है उस madhya pradesh का दूसरा सेकेंड जो तितली पार्क है, ये तितली पार्क भी यहां पर स्थापित किया गया। कौन सा? तितली पार्क स्थापित किया गया। इसके साथ जो बांस है उसका प्रोडक्शन, जो बेम्बू सेंटम, बेम्बू सेंटम नाम का जो बांस है वो कहां पाया जाता है यह भी पूछा जाता है, या इसकी प्रोडक्शन यूनिट कहां है? बेम्बू सेंटम, नोट कर लेना इसको। ये बेम्बू सेंटम नाम का जो बांस है इसका प्रोडक्शन यूनिट भी 2017-18 में कहां स्थापित हुई थी? राला मंडल अभ्यारण्य में स्थापित हुई थी। I think एकदम से ये प्रश्न आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इसमें अगर कुछ भी डाउट आ रही हो या कहीं पर भी कुछ ऐसा लगता हो तो आप मुझे बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। क्लियर जी? अगला प्रश्न है आपके लिए यहां पर, madhya pradesh में पंचमढ़ी अभ्यारण्य की स्थापना कौन से वर्ष में करी गई थी? अब पंचमढ़ी अभ्यारण्य बोल रहे हैं तो नो डाउट कि ये कहां होगा? होशंगाबाद जिले में ही होगा, किसी भी तरह का कोई अतिशयोक्ति नहीं है, कोई डाउट नहीं है। पंचमढ़ी अभ्यारण्य बोला है मतलब होशंगाबाद जिले में है, है ना। इसका क्षेत्रफल टोटल छियालीस चार सौ इक्यानवे लगभग वर्ग किलोमीटर के आसपास है। यह केंद्र सरकार द्वारा 1999 में, देखिए जो आपकी केंद्र सरकार है ना, केंद्र सरकार द्वारा 1999 में, अब ये स्थापित नहीं हुआ था 1999 में, और यूनेस्को द्वारा 2009 में madhya pradesh का पहला जैव आरक्षित क्षेत्र जो है वो घोषित किया गया। देखो, केंद्र सरकार के द्वारा 1999 में और यूनेस्को के द्वारा 2009 में, किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा, यूनेस्को के द्वारा 2009 में और केंद्र सरकार के द्वारा 1999 में भारत का, madhya pradesh का प्रथम जैव, madhya pradesh का प्रथम जैव आरक्षित क्षेत्र जो है वो घोषित किया गया। इसको याद रखिएगा, madhya pradesh का पहला बायोडिजर्व जिसे हम बोलते हैं, बायोडायवर्सिटी अगर बात करें तो जैव आरक्षित बायो रिजर्व, जैव आरक्षित क्षेत्र जो है वो घोषित किया गया केंद्र सरकार के द्वारा 1999 में और 2009 में यूनेस्को के द्वारा। सबसे महत्वपूर्ण बात है ये, वैसे इस अभ्यारण्य की स्थापना जो करी गई है वो वर्ष 1977 में करी गई है। कब करी गई है? 1977 में करी गई है। और वर्तमान की बात करें तो कौन से जिले में है ये? नर्मदापुरम जिले में है, ठीक है। जिसका पहले नाम क्या था भैया? पहले नाम था इसका होशंगाबाद। I think clear हो गई होगी चीज यहां पर। अब कोई डाउट है यहां तक? किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। जय हिंद और जय भारत। madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जिसके अंतर्गत चौकीगढ़ का जो किला है वो स्थित है? madhya pradesh का कौन सा अभ्यारण्य है जिसके अंतर्गत चौकी का किला जो है वो स्थित है? चौकी के किले की बात करी, चौकीगढ़ का किला। देखो मृगनाथ की गुफा, एक चीज बताऊं मैं आप लोगों को, मृगनाथ की गुफा पहली गुफा की बात करें है ना, और दूसरी गुफा कौन सी है? मृगनाथ और जामवंती। मृगनाथ और दूसरी है जामवंती। नोट करते जाना है ना, ये सब जितनी चीजें लिख रहा हूं। मृगनाथ और जामवंती की जो गुफाएं हैं वो भी इस चौकीगढ़ के, चौकीगढ़ का जो किला है इसमें स्थित है। इसके अलावा भी इस अभ्यारण्य में बरना बांध स्थित है, याद रखिएगा। तीसरी चीज कौन सी स्थित है यहां पर? यहां पर जो बरना बांध है वो भी इस अभ्यारण्य के अंतर्गत ही आता है। और अभ्यारण्य प्रागैतिहासिक महत्व के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और ये प्रसिद्ध भी है। सिंधौरी अभ्यारण्य की स्थापना 1976 में रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज में हुई थी। बहुत बढ़िया प्रश्न है, ये सिंधौरी अभ्यारण्य कहलाता है। यहां पर मृगनाथ की गुफा, जामवंती की गुफा, बरना बांध है। और अगर इसकी स्थापना की बात करें तो 1976 में, 1976 में रायसेन जिला जो है इस जिले में इसकी स्थापना हुई थी। I think एक प्रश्न के साथ ये इतनी सारी चीजें जो है डिटेल, ये ज्यादा महत्वपूर्ण की बात आती है आपके लिए, है ना। दो वर्ग किलोमीटर टोटल इसका एरिया है। तो madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जिसके अंतर्गत चौकीगढ़ का किला है? चौकीगढ़ का किला है सिंधौरी अभ्यारण्य में, जिसे 1976 में रायसेन जिले यानी कि अब्दुल्लागंज में इसको स्थापित किया गया था। और मृगनाथ की गुफा, जामवंती की गुफा और बरना बांध, ये भी इसी अभ्यारण्य के अंतर्गत आते हैं। क्लियर? अगला प्रश्न, madhya pradesh का कौन सा अभ्यारण्य जिसके अंतर्गत स्थित जो वन क्षेत्र है उसको भारत के सबसे पुराने जंगल के रूप में जाना जाता है? प्रश्न को पॉइंट टू बी नोटेड, प्रश्न का जो पॉइंट बन रहा है उस पॉइंट को नोट करते हुए चीजों को समझिएगा, तभी आपको आनंद आएगा। madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जिसके अंतर्गत वन क्षेत्र को भारत के सबसे पुराने जंगल के रूप में जाना जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है यहां पर। बोरी अभ्यारण्य, बोरी अभ्यारण्य 1865, कौन सा अभ्यारण्य भैया? ये बोरी अभ्यारण्य है, है ना। बोरी अभ्यारण्य जो है ये आता है। और अगर बात करें स्थापना की तो 1865, 1865 जब अंग्रेजों का शासन था, याद रखिएगा तब स्थापना हुई थी। और अगेन बता दूं मैं कि यह भी कहां पर है? होशंगाबाद जिले में है। कहां है? होशंगाबाद जिले में ही स्थित है। जी हां, कौन सा अभ्यारण्य? बोरी अभ्यारण्य है। बोरी अभ्यारण्य में मुख्य रूप से बाघ, तेंदुए, चीतल, सांबर, गो, हिरण, जंगली सुअर, ये सारी चीजें इस अभ्यारण्य में पाई जाती है। अभ्यारण्य में सबसे मोटे तने वाले, एक सबसे विशेष बात इसकी यह है कि ये जो बोरी अभ्यारण्य है ना, सबसे पुराने जंगल के रूप में जाना जाता है, 1865 में स्थापित हुआ था। और यहां पर सबसे ज्यादा जो मोटे तने वाले सागौन और साल के वृक्ष है और सबसे अच्छी बढ़िया एकदम जोरदार वाली प्रजाति वाले बांस के डंडों के लिए ये फेमस है। ध्यान से समझिएगा, मोटे तने वाले साल और सागौन और एकदम ज्यादा प्रसिद्ध और फेमस जो बांस के डंडे हैं उनके लिए ये बोरी अभ्यारण्य जो है वो जाना जाता है और पहचाना जाता है। क्लियर? 1865 में स्थापित हुआ था। चलिए, madhya pradesh में किस अभ्यारण्य को पक्षियों का अभ्यारण्य कहा जाता है? बहुत बढ़िया, अभी चर्चा हुई थी सबसे ज्यादा जो अभ्यारण्य है वो पाए जाते हैं। जी हां, पक्षी सतपुड़ा अभ्यारण्य में है, पक्षियों के लिए वो फेमस है। बट अगर बात करें तो सतपुड़ा अभ्यारण्य तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो क्या सर यहां पर ऑप्शन गलत है क्या? ना, बिल्कुल गलत नहीं है। अगर बात करें हम madhya pradesh की, तो madhya pradesh का किसी जमाने में टीकमगढ़ जिला जो हुआ करता था, टीकमगढ़ जिला हुआ करता था, जो आज भी जिला है, है ना, पर इस जिले से निमाड़ी जिला जो है वो अलग हो गया। कहां हो गया? निमाड़ी जिला अलग हो गया। और इस निमाड़ी जिले के अंतर्गत कब हुआ ये? 2018 अक्टूबर में madhya pradesh का एमपी का कौन से नंबर का जिला बना था? ये बावनवें नंबर का जिला बना था। क्लियर? इसके अंतर्गत आता है ओरछा अभ्यारण्य। कौन सा आता है? ओरछा अभ्यारण्य, जो मेन रूप से पक्षियों के लिए फेमस है, याद रखिएगा। अब वैसे तो इसकी स्थापना हुई थी टीकमगढ़ जिले में, है ना, और टीकमगढ़ जिले में कब स्थापना हुई थी इसकी? 1994 में स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में इसको स्थापित किया गया था 1994 में। कौन सी नदी के किनारे पर किया गया था यह भी बात आती है, तो यह बेतवा नदी के किनारे पर इसको स्थापित किया गया था, याद रखिएगा। ओरछा अभ्यारण्य जो पक्षियों का अभ्यारण्य कहा जाता है, टीकमगढ़ जिले में इसको 1994 में स्थापित किया गया था। वर्तमान में यह निमाड़ी जिले के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा। बहुत अच्छे से लिंक बनाइएगा। और कौन सी नदी के किनारे पर बना हुआ है? यह बेतवा नदी के किनारे पर बना हुआ है। जी हां, thank you very much. Paper अच्छा आया था, अच्छी बात है। madhya pradesh का एकमात्र अभ्यारण्य का नाम बताइए जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया। देखिए अगर बात करें तो नेशनल पार्क तो प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित होते ही है, ठीक है, बट क्या है कि जो अभ्यारण्य है, जो सेंचुरी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उनको भी प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित, और madhya pradesh का सिर्फ एकमात्र अभ्यारण्य है जिसे प्रोजेक्ट टाइगर में सम्मिलित किया गया है। याद रखिएगा, नाम इसका आपको आना चाहिए। वैसे उसको क्या कहा जाता है? रातापानी अभ्यारण्य कहा जाता है। इस रातापानी अभ्यारण्य की जो स्थापना है वो कब हुई? 1976 में हुई। 1976 में यह स्थापित हुआ और यह एकमात्र madhya pradesh का ऐसा अभ्यारण्य है जिसे प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व जो है उस सूची में सम्मिलित किया गया है। I think समझ में आ गया है। इस अभ्यारण्य से भी अगेन बता दूं कि कौन सी नदी प्रवाहित होती है, बेतवा नदी प्रवाहित होती है, नोट कर लेना। क्लियर। अगला प्रश्न है, madhya pradesh के किस अभ्यारण्य में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान किया जाता है? madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जिसे जंगली भैंसों का संरक्षण जहां पर किया जाता है? जल्दी से बताओ। हां बिल्कुल, रायसेन में है, रायसेन जिले में, रायसेन जिले में। चलो यहां पर अगर देखें तो 1975 में पन्ना जिले में, 1975 में कहां पर जो पन्ना जिला है, इस पन्ना जिले में क्या स्थापित किया गया था? पन्ना जिले में स्थापित किया था गंगऊ अभ्यारण्य, जो जंगली भैंसों के संरक्षण के लिए जाना जाता है और इस अभ्यारण्य में जंगली भैंसों को संरक्षण प्रदान भी किया जाता है। क्लियर। इसके अलावा अगेन बता दूं कि बाघ, तेंदुए, चीतल, सांबर ये सब यहां भी पाए जाते हैं, चिंकारा भी पाया जाते हैं, सागौन के वृक्ष भी, इसीलिए madhya pradesh को बोला भी जाता है साल और सागौन के वन सबसे ज्यादा madhya pradesh में पाए जाते हैं। ये भी अगेन चीज आपकी आ जाती है। राजुल जी हां, क्लियर। अगला प्रश्न है, madhya pradesh का जो संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य है उससे कौन सी नदियां प्रवाहित होती है? madhya pradesh का संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य है उससे कौन सी नदी जो है वो प्रवाहित होती है? बहुत अच्छा प्रश्न है। संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य, अगेन बता दूं कि इसे भी 1975 में, 1975 में ही स्थापित किया गया था। 1975 अगेन <clears throat> डुबरी अभ्यारण्य है ये, और ये कौन से जिले में स्थापित हुआ था ये भी पता होना चाहिए। ये भी सीधी जिले में स्थापित हुआ था, सीधी जिला, सीधी जिले में स्थापित किया गया था। संजय गांधी डुबरी अभ्यारण्य की बात करें तो यहां पर भी ये बनास और सोन नदी यहां से प्रवाहित होती है। देखो, कोई भी अभ्यारण्य पढ़ने से के लिए आपको क्या-क्या चीजें पॉइंट होनी चाहिए, क्या-क्या चीजें आपके दिमाग में होनी चाहिए। पहली चीज तो ये कि अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई, क्लियर। दूसरी चीज, वो अभ्यारण्य कहां पर है, उस अभ्यारण्य की विशेषताएं क्या है, उस अभ्यारण्य से अगर कोई नदी प्रवाहित हो रही है तो वो नदी याद होना चाहिए। ये एक, एक चक्र चलता है, ये पॉइंट हमको ध्यान रखने हैं कि हर अभ्यारण्य के बारे में इतनी चीजें तो हमें अगर किसी विशेष पक्षी के लिए, पशु के लिए या विशेष जानवर के लिए या विशेष वृक्ष के लिए है तो वो भी आपका एक पॉइंट विशेष रूप से जाना जाना चाहिए। क्लियर। तो यहां पर अगर बात करें सोलहवें नंबर के प्रश्न की तो गोपद, बनास और सोन, याद रखिएगा, गोपद, बनास और सोन नदी जो है वो प्रवाहित होती है डुबरी बांध से। शहडोल उमरिया जिले में पनपठा अभ्यारण्य की स्थापना कौन से वर्ष में करी गई? तो यहां यह तय हो गया कि शहडोल उमरिया जिले में कौन सा अभ्यारण्य है, पनपठा अभ्यारण्य है। अब इसकी स्थापना कौन से वर्ष में हुई, प्रश्न किसी भी तरह से आपको घुमा के पूछे, आपको प्रश्न बनना चाहिए। फेन मिनिकोर याद रखिएगा। एक सेकेंड, madhya pradesh में जो शहडोल है, सत्रहवें नंबर का क्वेश्चन है ना, <coughs> शहडोल उमरिया, बिल्कुल कौन से जिले, madhya pradesh के मंडला जिले पनपठा अभ्यारण्य की स्थापना हुई थी 1983 में हुई थी ना, ये 1979 में हुई थी, 79, 83, 79 बोल रहे हैं ये, है ना, 79, ठीक है। इस प्रश्न में थोड़ा सा कंफ्यूजन है वैसे, ये 1979 में इसकी स्थापना हुई थी। इसकी डिटेल जो है वो पनपठा अभ्यारण्य है और शहडोल उमरिया में है। क्लियर। चलो, madhya pradesh के किस जिले में फेन मिनिकोर अभ्यारण्य स्थित है? <clears throat> ये आपका सत्रहवें नंबर का प्रश्न है। अच्छा, सत्रहवां नंबर दो हो गए आपके, है ना। सत्रहवें नंबर के जो प्रश्न है वो फेन मिनिकोर, अठारहवें नंबर का क्वेश्चन है। <clears throat> चलिए, फेन मिनिकोर जो अभ्यारण्य है वो अभ्यारण्य की स्थापना कौन से वर्ष में करी गई थी? ये फेन मिनिकोर की अभ्यारण्य की जो स्थापना वो तिरासी, तिरासी, उन्नीस सौ तिरासी में करी गई थी। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था, उन्नीस सौ तिरासी में, 1983 में इसकी स्थापना हुई थी। और कौन से जिले में इसकी स्थापना हुई थी? मंडला जिले में इसकी स्थापना हुई थी। madhya pradesh का जो मंडला जिला है वहां पर, हाँ सी राइट है, वो सी राइट है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। 1983 में फेन मिनिकोर अभ्यारण्य की स्थापना हुई थी। कहां पर हुई थी? madhya pradesh के मंडला जिले में हुई थी। क्लियर? फेन मिनिकोर अभ्यारण्य आपका हो गया यहां पर। चलिए, पहला गो अभ्यारण्य की बात कर रहे हैं अब यहां पर, है ना, पहला गो अभ्यारण्य। अगला प्रश्न है, madhya pradesh के कौन से जिले में देश तथा प्रदेश का पहला गो अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? बहुत अच्छा और महत्वपूर्ण प्रश्न है और देखकर लगता भी है कि यह प्रश्न परीक्षा में पूछा जा सकता है, है ना। तो शांतिपूर्वक करें यहां पर इसको। madhya pradesh का वो कौन सा जिला है जिसमें देश तथा प्रदेश का पहला गो अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? पहला गो अभ्यारण्य आगर मालवा है ना। अगर नहीं जानते हो तो बता देते हैं हम आपको, ये होता है, है ना, अक्सर हो रहा है ये। Agar Malwa is the right answer. कहां पर है पहला गो अभ्यारण्य? आगर मालवा। अब आपको इसकी तारीख नो डाउट की याद होनी ही चाहिए, ठीक है। तो तारीख की बात करें तो 24 दिसंबर का वो दिन था, साल था 2012 का। इस दिन इस ये पहला गो अभ्यारण्य प्रदेश का और देश का पहला गो अभ्यारण्य आगर मालवा जिला, जो madhya pradesh का कौन सा जिला है? ये madhya pradesh का इक्यावनवां जिला है, जो कब बना इक्यावनवां जिला? सन 2013 में इक्यावनवां जिला बना था madhya pradesh का आगर मालवा। किससे अलग होके बना था? शाजापुर से अलग होके ये एक जिला बना था जिसका नाम है आगर मालवा। I think clear हो गई होगी पिक्चर आपको यहां पर, ठीक है। पहला गो अभ्यारण्य है, ठीक है। दूसरा गो अभ्यारण्य क्या प्रश्न आ जाएगा तो क्या करोगे? दूसरा गो अभ्यारण्य का अगर क्वेश्चन आ गया तो आप क्या करोगे? madhya pradesh का दूसरा गो अभ्यारण्य कहां पर है? सिरमौर में है, रीवा सिरमौर, रीवा सिरमौर में madhya pradesh का दूसरा गो अभ्यारण्य है, जिसको ध्यान रखना बहुत जरूरी है। दूसरा गो अभ्यारण्य, ये अभ्यारण्य एक्चुअल में बना नहीं है, है ना, ये अभ्यारण्य प्रस्तावित है, ध्यान से समझिएगा। बसामन मामा, बसामन मामा गो अभ्यारण्य के नाम से जाना जाता है। दमोह जिला जिसमें दुर्गावती अभ्यारण्य की स्थापना कब करी गई थी? madhya pradesh का जो दमोह जिला है इसमें दुर्गावती अभ्यारण्य की स्थापना कब करी गई थी? 1975 में, 1983 में, 1968 में या 1997 में? madhya pradesh के दमोह जिले में दुर्गावती अभ्यारण्य की स्थापना कब करी गई थी? दमोह में करी गई थी। दुर्गावती अभ्यारण्य, नाम क्या है? दुर्गावती अभ्यारण्य। और सन कौन सा है? 1997। उन्नीस सौ सत्तानवे में दमोह जिले में दुर्गावती जो अभ्यारण्य है उसकी स्थापना करी गई थी। अब यार देखो, सांबर, नीलगाय, ये कुछ भी आता है आप लगा देना, ये सब यहां पाए जाते हैं। सागौन के वन पाए जाते हैं, पलाश के वन पाए जाते हैं, ये हर अभ्यारण्य में है, वैसे जानने की जरूरत नहीं है। MPPSC prelims का 23 अप्रैल 2 बजे 2 घंटे का एक टेस्ट है, याद रखिएगा, जो कि आपका हो चुका है। MPPSC prelims फुल लेंथ अलग-अलग टेस्ट है, बट जो बेचेस हैं प्लस Subscription के बाद में वो प्रीलिम्स की, पटवारी की, एसआई की। अगर आपने गोल MPPSC Vyapam सेलेक्ट किया है तो आप SJLIVE कोड का यूज करके मार्च और अप्रैल की सारी बेचों को अवेल कर पाएंगे और अच्छे से एक सिस्टमेटिक वे में प्रीलिम्स, मेंस, बीच में पटवारी आ गया, पटवारी की बेच, एसआई की बेच, पुलिस कांस्टेबल की बेच, जो भी वैकेंसी आएगी madhya pradesh की सारी बेचेस आपको मिलेगी। बिल्कुल करंट की क्लास होगी, टेंशन नहीं लो। madhya pradesh के शहडोल जिले में किस नदी पर सोन घड़ियाल अभ्यारण्य स्थापित किया गया है? नर्मदा नदी पर, सोन नदी पर, चंबल नदी पर और केन नदी पर। क्या बोला? madhya pradesh का जो शहडोल जिला है, इस शहडोल जिले में कौन सी नदी में सोन घड़ियाल जो चिड़िया है उसका संरक्षण किया गया है? सोन घड़ियाल अभ्यारण्य जो है वो स्थापित किया गया है। जी हां, तो यहां पर तो यह तय हो गया कि यह नदी भी सोन नदी है। अब यार बोल ही रहे हैं कि सोन घड़ियाल है तो सोन नदी पर ही स्थापित होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। हां, तारीख आपको याद रखनी पड़ेगी, जो तारीख है 23 सितंबर 1981। क्या तारीख है? 23 ऑफ सितंबर 1981, इस दिन स्थापित। अब 1981 के बारे में आप क्या जानते हैं? 1981 को क्या हुआ था? 1981 को madhya pradesh जो है हमारा, इसकी कौन सी वर्षगांठ थी? 25th वर्षगांठ थी। और इस पर madhya pradesh के जो राजकीय, राजकीय पशु घोषित किया गया था, राजकीय पक्षी घोषित किया गया था और राजकीय वृक्ष घोषित किया गया था। याद रखना, राजकीय पशु बारहसिंगा है, पक्षी दूधराज है और वृक्ष कौन सा है? बरगद है। madhya pradesh की जो 25वीं वर्षगांठ है उस पर 1981 में ही आई थी वो, क्योंकि 56 में madhya pradesh बना है तो 25 साल जोड़ लो यार, 81 होगा। उसी दिन madhya pradesh का राजकीय पशु, राजकीय पक्षी और राजकीय वृक्ष जो है वो घोषित किया गया था। क्लियर? अगला प्रश्न है, madhya pradesh का जो केन अभ्यारण्य है उसकी स्थापना कब करी गई थी? 1981, 75, 93 या फिर 87।
बहुत अच्छा प्रश्न है। madhya pradesh का जो केन अभ्यारण्य है, केन अभ्यारण्य, उसकी स्थापना कब करी गई थी और एक और चीज है कि कहां करी गई थी। तो मेन चीज यहां पर यह आती है कि जिला है छतरपुर और पन्ना, है ना, इस छतरपुर और पन्ना जिले में इसकी स्थापना करी गई थी। और कब करी गई थी? अगेन 1981 में ही इसकी स्थापना करी गई थी, 1981 में। चलो, madhya pradesh में शाह ए बुलबुल के संरक्षण के लिए स्थापित घाटी गांव अभ्यारण्य जो है, ये घाटी गांव अभ्यारण्य का क्षेत्रफल कितना है? क्या पूछा प्रश्न में आपसे कि madhya pradesh में जो शाह बुलबुल है उसके संरक्षण के लिए स्थापित घाटी गांव अभ्यारण्य का टोटल एरिया कितना है। अब घाटी गांव अभ्यारण्य जो है उसका टोटल एरिया आपसे पूछा है, ग्वालियर जिले में है, ये ध्यान से समझना, कहां है ये अभ्यारण्य? ग्वालियर जिले में है, है ना। और इसका टोटल एरिया कितना है? इसका टोटल एरिया आता है 510 स्क्वायर किलोमीटर। जी हां, 510 वर्ग किलोमीटर आता है। किस अभ्यारण्य पर पाई जाने वाली 89 पक्षियों की प्रजातियों पर आधारित पुस्तकों को का लेखन प्रसिद्ध वैज्ञानिक सलीम अली ने किया है? तो सलीम अली ने पक्षियों के ऊपर जो पुस्तक का प्रकाशन किया है वो पुस्तक का नाम क्या है और काई पे किया है, ये सब डिटेल आपको यहां पर पता चल जाएगी। अब रतलाम जिला जो है, रतलाम जिला अगर आपने सुना हो तो रतलाम जिले के अंतर्गत आता है ये। कौन से जिले के अंतर्गत? रतलाम जिले के अंतर्गत आता है। अगेन 1983 की बात है, 1983 में इसको स्थापित किया गया था। 1983 में ये सेलाना अभ्यारण्य है। कौन सा अभ्यारण्य है? सेलाना अभ्यारण्य है, जो आपका ऑप्शन नंबर बी है। इसमें प्रसिद्ध वैज्ञानिक सलीम अली ने इनका उल्लेख किया है। जी हां, सलीम अली ने किया। जितने भी 89 पक्षी हैं, उन 89 पक्षियों की प्रजातियां हैं, उन प्रजातियों पर एक पुस्तक प्रकाशित करी और उस पुस्तक पर आधारित बहुत ही लेखन उनका जो है बहुत प्रसिद्ध भी हुआ है। सेलाना अभ्यारण्य खरमोर या दूधराज जो पक्षी है आपका, उसके लिए भी जाना जाता है, नोट कर लेना। चलो, सरदारपुर अभ्यारण्य के अंतर्गत किस पक्षी का संरक्षण किया जाता है, या यह भी बोल सकते हैं कि इनमें से कौन सा पक्षी, अब पक्षी का नाम मैं बता दूंगा तो आपको उत्तर ही मिल जाएगा, है ना, सरदारपुर। अब देखा जाए तो खरमोर पक्षी का संरक्षण और संवर्धन यहां किया जाता है। तो खरमोर पक्षी का संरक्षण और संवर्धन कहां किया जाता है? सरदारपुर, सरदारपुर अभ्यारण्य में किया जाता है, जिसकी स्थापना अगेन 1983 में करी गई। कौन से जिले में करी गई? धार जिले में करी गई। क्लियर? धार जिले में स्थापित 1983 में स्थापित हुआ यह अभ्यारण्य है जिसका नाम सरदारपुरम अभ्यारण्य है। उसके अंतर्गत जो पक्षी है वो कौन सा है? खरमोर। इस पक्षी का संरक्षण और संवर्धन किया जाता है। चलिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। madhya pradesh का शिवपुरी पर्यटन जिला करेरा अभ्यारण्य कौन सी नदी में प्र, से प्रवाहित होती है? यहां से कौन सी नदी प्रवाहित होती है इस अभ्यारण्य से? बहुत अच्छा प्रश्न है। शिवपुरी जिले करेरा अभ्यारण्य से, ये जो करेरा अभ्यारण्य है इससे जो नदी बहती है वो महुअर और बगेदरी नदियां प्रवाहित होती है। 1981 में इस अभ्यारण्य को 1981 1981 में इसको स्थापित किया गया था। जिला दिया हुआ है, अभ्यारण्य का नाम दिया हुआ है, तो यहां पर महुअर और बगेदरी जो नदी है ये इस अभ्यारण्य से प्रवाहित होती है। I think समझ में आपको आ गया होगा। अगला प्रश्न है, madhya pradesh के किस अभ्यारण्य का विस्तार madhya pradesh के अलावा राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी पाया जाता है? madhya pradesh का वो कौन सा अभ्यारण्य है जिसका पूरा पूरा जो विस्तार है वो madhya pradesh, राजस्थान और उत्तर प्रदेश तीनों जगह पाया जाता है। अब 79 8 79 में जिसकी स्थापना करी गई थी, 1978 79 में स्थापित किया गया, ये गांधी सागर अभ्यारण्य कि चंबल अभ्यारण्य, तो ये अभ्यारण्य का नाम है आपका चंबल अभ्यारण्य। ठीक है, B is the right answer. याद रखना ये madhya pradesh, उत्तर प्रदेश और राजस्थान तीनों राज्य को कवर करता है। खिवनी अभ्यारण्य से किस नदी का उद्गम होता है? नर्मदा नदी, ताप्ती नदी, सोन नदी या बालगंगा नदी? <clears throat> खिवनी अभ्यारण्य कौन सा? खिवनी, खिवनी, खिवनी अभ्यारण्य से किस नदी का उद्गम होता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। ये नदी गंगा तो नहीं है पर बालगंगा जरूर है, है ना, गंगा नहीं बालगंगा नदी का उद्गम होता है। खिवनी अभ्यारण्य की जो स्थापना है वो कब करी गई? उन्नीस सौ पंचानवे में करी गई, 1995 में करी गई। कोई बताएगा मुझे कि कौन से जिले में करी गई? अगर देखा जाए तो इसको स्थापित किया गया कहां पर? देवास जिले में। कहां स्थापित हुआ था ये? देवास जिले में 1995 में खिवनी जिले में स्थापित हुआ। और यहां पर जो बालगंगा नदी है उसका उद्गम स्थल है। नोट कर लेना, दिमाग में बिठा लेना इसको। अगला प्रश्न है, madhya pradesh के किस अभ्यारण्य के अंतर्गत चीड़ीखो झील जो है वो स्थित है? चीड़ीखो झील, चीड़ीखो झील 1974 में राजगढ़ जिला, ध्यान से समझना, 1974 में कौन सा जिला भैया? राजगढ़ जिला। 1974 में जो राजगढ़ जिला है उस राजगढ़ जिले के अंतर्गत आता है क्या ये अभ्यारण्य आता है? चीड़ीखो झील स्थित है यहां पर, और ये नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य है। कौन सा है? नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य है जो राजगढ़ में स्थापित है 1974। और चीड़ीखो झील स्थित है, कहां पर स्थित है चीड़ीखो झील? नरसिंहगढ़ रामगढ़, ध्यान से समझना, नरसिंहगढ़ राजगढ़, नरसिंहगढ़ राजगढ़, ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं इसको, और वो भी बहुत अच्छे से ध्यान रख सकते हैं, इसमें कोई शंका वाली यहां पर आपकी बात ही नहीं आती। क्लियर है सबको? कोई डाउट तो नहीं है इसमें? अगला प्रश्न यहां पर आता है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। अब आपको इसका जिला बताना है जो कि बिल्कुल भी टफ नहीं है, है ना, बिल्कुल टफ नहीं है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहां पर है? पन्ना छतरपुर, कोई दिक्कत नहीं है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है? पन्ना छतरपुर। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात आ रही है, पन्ना तो है ही नहीं इसमें। हाँ ठीक है। <clears throat> बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आप सब जानते हैं कहां पर है? उमरिया में है, सब जानते हैं, सबको क्लियर है, कोई डाउट नहीं है इसमें। माधव राष्ट्रीय उद्यान सब जानते हैं कहां पर स्थित है? शिवपुरी में स्थित है। ठीक है, तो पहले का तो सी लगा लो, दूसरे का डी लगा लो। क्लियर? ध्यान से देखना, करने में तो डायरेक्ट उत्तर बता सकता हूं मैं, पर ऐसा करना नहीं है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान अगर देखें तो ऊपर की तरफ जाएंगे भोपाल, और अगेन देखें हम यहां पर तो होशंगाबाद की तरफ जाएंगे, तो ये आएगा आपका ए और यहां आएगा आपका B. C D A B, answer क्या बन रहा? C D A B, B is the right answer. याद होना चाहिए हमको, है ना, याद होना चाहिए। ये पूरा डिटेल आपको दिया हुआ है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, अब यहां पर राष्ट्रीय उद्यान दिए हैं और यहां पर आपको नदियां दी है, राष्ट्रीय उद्यान दिया है और नदियां दी है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान और पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ये किस नदी के किनारे पर बने हुए हैं आपको ये बताना है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान बंजर और सुपर्ण नदी के ऊपर बना हुआ, सुपर्ण नदी यहां से बहती है, तो यहां से आपका सी आएगा। पहले का सी कहां है? दो जगह, तो ये तो दोनों क्रॉस हो गए। दूसरा सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, तवा और देनवा, मैंने बोला था तवा नदी और देनवा नदी जो है वो उद्गमित होती है यहां पर, यहां से, तो तवा और देनवा मतलब ए, देखो ए किसमें है? बी में है, बाकी तो क्या आ गया? डी आ गया और बी आ गया। ठीक है, समझ में आया आपको? तो C A D B, C A D B आ रहा है ऑप्शन आपका यहां पर। एक बार और इसको मैं बोलूंगा और बोलना चाहूंगा ताकि रिवाइज हो पाए। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहां पर स्थित है, कौन सी नदी वहां पर बहती है या उद्गम होता है? तो कान्हा किसली के लिए बंजर और सुपर्ण नदी। कान्हा किसली madhya pradesh का सबसे पुराना सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है और madhya pradesh का सबसे पहला राष्ट्रीय जो टाइगर रिजर्व है और सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान भी कान्हा किसली है जो मंडला जिले में है। दूसरी चीज सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो होशंगाबाद जिले में है, याद रखना नर्मदा घाटी और जो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला है उसके बीच में स्थित है होशंगाबाद जिले में। इससे कौन सी नदी अगर बात करें तो तवा और देनवा नदी जो कि नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं, नोट कर लेना। तीसरा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पन्ना छतरपुर जिले के अंतर्गत आता है। यहां यहां से कौन सी नदी बहती है? केन नदी या केन नदी के किनारे पर बना है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो ये पेंच नदी, याद रखिएगा, दिमाग में इसको बिठा लीजिएगा। चलो हाँ, madhya pradesh के अंतर्गत जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, कान्हा किसली के बारे में अभी चर्चा करिए और एक बार और मैं बोलूंगा आपको कि इसके बारे में कौन सा कथन गलत लिखा हुआ है। बहुत अच्छा प्रश्न है, एक एक पॉइंट को पढ़ना आप, भले ही बड़े पॉइंट है, अंग्रेजी और हिंदी दोनों माध्यम में, इसलिए बोर्ड पूरा भर गया है, पर बहुत लाजवाब और बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, है ना, याद रखना। भारत का पहला टाइगर रिजर्व है ये, कौन सा कथन गलत है यहां पर? तो यहां पर दक्षिण भारतीय आर्द्र मिश्रित सागौन वन पाए जाते हैं, ये बात यहां पर जम नहीं रही है। बाकी सब चीजें जो है, ये बागमी दरार है, कृष्ण मृग है, उद्यान राष्ट्रीय उद्यान पहला टाइगर रिजर्व है, 2017 में शुभंकर भूर सिंह दी बारासंगा जारी किया गया था। ये सब चीजें यहीं की आती है, बाकी डी ऑप्शन जो है वो सही नहीं है। चलो, सरदारपुरम अभ्यारण्य, नोरादेही, राला मंडल और करेरा अभ्यारण्य, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहां पर ये। <clears throat> सरदारपुर madhya pradesh में किस अभ्यारण्य की बात करें तो सरदारपुर अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? सरदारपुर अभ्यारण्य अभी चर्चा करी थी हमने, धार जिले में स्थित है। तो एक का बी कहां है? एक का बी दो जगह है, तो ये दो तो यहां पर कैंसिल हो गया। दूसरा नोरादेही अभ्यारण्य कहां पर स्थित है? नोरादेही अभ्यारण्य स्थित है सागर में, सी, याद रखना। तो दूसरे पे सी कहां आ रहा है भैया? दूसरे पे सी यहां पर आ रहा है, मतलब डी आपका आंसर आ जाएगा। ये तो आपका डी हो गया और ए हो गया। रालामंडल अभ्यारण्य इंदौर, करेरा अभ्यारण्य बच गया क्या आपका शिवपुरी। I think सब चीजें आपको क्लियर हो गई। क्लास बहुत फायदेमंद रह, रह, रह रही है आपके लिए कि नहीं, ये बताओ मुझे। बहुत फायदेमंद लग रही है आपको कि नहीं लग रही है? एक एक चीज का हम बिल्कुल निचोड़ निकाल रहे हैं कि कोई भी क्वेश्चन का कोई भी पॉइंट जो है वो बचना नहीं चाहिए। और यही एटीट्यूड और यही नजरिया एक MPPSC तैयारी करने वाले कैंडिडेट का होना चाहिए कि कोई भी कोना कहीं से भी छूटे नहीं। क्योंकि अगर आपने पढ़ लिया कि यार शांति का नोबेल पुरस्कार मलाला यूसुफजई पाकिस्तान की लड़की के साथ में भारत के जो कैलाश सत्यार्थी है उनको दोनों को संयुक्त रूप से दिया गया था, ये पढ़ लिया, 2014 में दिए, दि, आ, पढ़ लिया आपने, मिला था, बचपन बचाओ आंदोलन में उन्होंने भाग लिया था, बढ़ चढ़ के उन्हीं पे आधारित था, उन्हीं ने स्टार्ट किया था कैलाश सत्यार्थी, और आपको ये मालूम नहीं है कि वो विदिशा जिले के हैं तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि MPPSC 2020 ने ये पूछ लिया था कि कैलाश सत्यार्थी कौन से जिले से संबंधित है, तो विदिशा जिले से संबंधित है। क्लियर, समझ में आ गया, क्लियर हो गया।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्प में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान 1999 में madhya pradesh का पहला जैव क्षेत्रीय रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था? जैव क्षेत्रीय रिजर्व की बात अलग है, जैव क्षेत्रीय रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? बहुत अच्छा प्रश्न है। यहां पर आंसर आएगा आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, जो जैव क्षेत्रीय रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था। भारत का दसवां बायोस्फीयर रिजर्व और madhya pradesh का पहला बायोस्फीयर रिजर्व। madhya pradesh के उमरिया जिले में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है, ये सब जानते हैं, पर उसकी स्थापना कब हुई ये बहुत कम जानते हैं। बिल्कुल, तो यहां पर शानदार तरीके से 68 लगा लो बी, 1968 में बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो उमरिया में स्थित है उसकी स्थापना हुई थी। बाघ की संज्ञा के बारे में सबसे ज्यादा बाघ घनत्व राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देखो सबसे ज्यादा बाघ कहां पर है, अगर ये प्रश्न आए ना तो आंख बंद करके क्या लगा देना, कान्हा किसली लगा देना। पर यह पूछ रहा है कि बाघ की जो डेंसिटी है वो सबसे ज्यादा कौन से में है, याद रखना। तो उसके लिए आप लगाओगे बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, जो कहां पर स्थित है, उमरिया में स्थित है। कान्हा किसली कहां स्थित है, मंडला में है। सबसे ज्यादा बाघ पाए जाते हैं कौन से राष्ट्रीय उद्यान में, कान्हा किसली में। सबसे ज्यादा बाघ की डेंसिटी जो है, घनत्व है, वो कहां पर है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में। क्लियर है सबको? किसी को कोई डाउट है यहां तक? हैंग तो होगा, कोई बात नहीं। बंगाल टाइगर के लिए प्रसिद्ध बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के किस मादा बाघ को नेशनल ज्योग्राफिक मैगजीन के पृष्ठ कवर पर प्रदर्शित किया था, वो कौन सा बाघ था? बहुत बढ़िया, बंगाल टाइगर के रिजर्व के लिए तो वो बाघ था कौन सा, सीता था। याद रखिएगा ये वन्यजीव अभ्यारण्य के कितने क्वेश्चन और बचे हुए हैं हमारे, लगभग 80 क्वेश्चन और बचे हुए हैं, है ना। ये हम करेंगे वेडनेसडे को, कल दूसरा टॉपिक होगा, है ना, और वेडनेसडे भी नहीं, सॉरी थर्सडे को हम करेंगे, थर्सडे फ्राइडे को ये बाकी के बचे हुए क्वेश्चन को हम यहां पर कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन बचे थे बट कोई बात नहीं, समय हो चुका है, है ना। तो यहां पर Telegram Channel ज्वाइन कर लें, Unacademy पे कोई भी प्लस Subscription आप लेते हैं या Special Class को ज्वाइन करने के लिए आप इस कोड से अपने दोस्तों को, मित्रों को खुद इससे एनरोल हो सकते हैं। इससे आप फ्री क्लास को देख सकते हैं, है ना। और Unacademy पे जो प्लस Subscription है उस प्लस Subscription में अगर इसका यूज यहां पर कर देते हैं रेफरल कोड की तरह, तो आपको इंस्टेंट कितना परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, 10% डिस्काउंट मिलेगा। तो बिना टेंशन के शानदार तरीके से पढ़ें।
और वीडियो में कहीं पर भी कोई भी कंटेंट अगर आपको इनअप्रोप्रिएट लगता है, आप डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं। बिल्कुल चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है वीडियो, तो कर दें, फ्री है, कोई दिक्कत नहीं है। प्रसाद सबको बांटो, ठीक है, प्रसाद है भैया, जहां तक बांट सकते हो बांटो, सबका भला होगा, सबका अच्छा होगा। Clear? Thank you very much सभी बच्चों को। मिलते हैं शाम को पांच बजे यूनिट नंबर टू, याद रखना let's crack MP exam YouTube channel पर शाम को पांच बजे यूनिट नंबर तीन, और वो भी मात्र चार दिन के अंदर। यूनिट नंबर दो मात्र चार दिन के अंदर मैं आपको पूरी करवा दूंगा, क्योंकि हमने करी है पहले, ये भी प्रश्नों के माध्यम से ही होगी, बट पहले करी है तो उसमें कुछ हुआ है कुछ नहीं हुआ है, इसलिए हम शुरू से प्राचीन इतिहास, मेडाइवल हिस्ट्री और मध्यकालीन भारत और आपका आधुनिक भारत, ये तीनों के क्वेश्चन नौ सौ आते हैं, और भारत की कला और संस्कृति है वो भी प्रश्न यूनिट टू में ही आते हैं, वो भी हम कवर यहां पर करेंगे, ठीक है। थैंक यू वेरी मच सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।